नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। देखिए, इस वीडियो में मैंने बताया था आपको सुबह कल भी कि मैं governor general और गवर्नर क्या होता है ये सब बताऊंगा। तो इसमें पूरा कॉन्सेप्ट मैं बताऊंगा कि पहले क्या होता था। पहले होता था मुगल जो, एक मिनट, मुगल जो उस टाइम पे थे जब तो जब ब्रिटिशर्स आए थे तब उनके एजेंट होते थे, फिर प्रेसिडेंट बनाए गए उनको, फिर गवर्नर of Bengal बनाया गया, फिर उसको पोस्ट को और ज्यादा प्रमोट किया गया, फिर governor general of fort William बनाया गया, और फिर उसके बाद 1833 में governor general of India बनाया गया, और फिर 1858 में बनाया गया viceroy of india. तो ये पूरा इसमें डिस्कस करेंगे कॉन्सेप्ट कि सब में difference क्या क्या है। ऐसा नहीं होता है कि सभी कुछ governor general ही होता है, तो ये काफी कुछ है इसमें। सबसे पहले कॉन्सेप्ट देख लेते हैं, फिर कुछ फैक्ट देखेंगे इसमें, और नेक्स्ट वाले वीडियो में पूरे जितने भी governor general और viceroy of india हुए हैं उसमें उन्होंने क्या क्या वर्क किया है, क्या क्या इंपॉर्टेंट बातें उनसे एसोसिएटेड आपको याद रखनी है। इसमें हम देखेंगे कि उनकी काउंसिल कैसी होती थी, उनको अपॉइंट कौन करता था, कॉन्सेप्ट क्या क्या हुआ है और कैसे कैसे क्या क्या ये प्रमोट होते रहे। ठीक है, देखिए सब सही हो रहा है, फिर से आप एक बार देख लीजिए, अभी चैट मत करिए, लास्ट में करिएगा जब मैं पूरा कर लूँ। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए क्या होता था कि जब मुगल शासन था यहाँ पे, तो उस टाइम पे ब्रिटिशर्स आना चालू हो गए थे, तो 1690 के आसपास दे दी थी कि आप ट्रेडिंग पोस्ट बनाना चालू करो। तो ये लोग ट्रेडिंग पोस्ट के लिए एजेंट हुआ करते थे पहले मुगल के, ठीक है, सेंट्रल एजेंट हुआ करते थे। फिर धीरे धीरे जब इनकी पावर बढ़ी तब ये प्रेसिडेंट होने लगे। ये जब रॉबर्ट क्लाइव ने पूरा जीत लिया था इसको, बंगाल को, तो रॉबर्ट क्लाइव को बना दिया गया गवर्नर of Bengal था, governor of Bengal, governor of fort William Bengal. ठीक है, फिर उसके बाद regulating act 1773 आ गया, इधर देख लीजिए, फिर उसके बाद 1773 आ गया regulating act, और उसने इस पोस्ट को यानी कि governor general of fort William Bengal को दिया गवर्नर, पहले नहीं गवर्नर था ये, सिर्फ ये रॉबर्ट क्लाइव क्या था, ये governor of fort William of Bengal थे। फिर इसको पोस्ट को प्रमोट करके क्या कर दिया गया, governor general जोड़ दिया गया इसमें। तो 1773 ऐसा पहला एक्ट था जिसने कि governor general of fort William Bengal का कॉन्सेप्ट लाया। उससे पहले क्या होता था, governor of Bengal होता था, और governor of Bengal सबसे पहले कौन बना था, रॉबर्ट क्लाइव। उसके बाद फिर governor general of fort William Bengal कौन बना सबसे पहले, विलियम वॉरेन हेस्टिंग। ठीक है, फिर उसके बाद फिर ये एडमिनिस्ट्रेशन ऐसा चलता रहा, फिर जाके इसकी पावर बढ़ाते गए। पहले इसको governor general थी, फिर उसमें काउंसिल सेटअप की चार लोगों की, फिर पहले काउंसिल के पास ज्यादा पावर थी, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर जो होते थे ईस्ट इंडिया कंपनी के वो इनको अपॉइंट करते थे। फिर धीरे धीरे 1833 में और ज्यादा सेंट्रलाइज कर दिया इसको। इसको जो governor general of Bengal की पोस्ट थी इसको बना दिया governor general of India.
तो तब जाके governor general of india का कॉन्सेप्ट आया। और governor general of india सबसे पहला कौन था? Lord William Bentinck, Bentinck N C K, ठीक है। उसके बाद फिर जब अठारह सौ सत्तावन का ये विद्रोह हुआ था, उसके बाद फिर 1858 वाला जो एक्ट आया उसमें इसको बना दिया गया वायसरॉय of india या फिर governor general of india. उसमें भी दोनों अलग-अलग चीजें थी। एक्चुअली जो मेजर प्रोविंसेस थे इंडिया के, उनमें governor general of india की ही पोस्ट रहने दी, लेकिन जो कई जगह जैसे ब्रिटिश का डायरेक्ट रूल नहीं था, वहां पे प्रिंसली स्टेट हुआ करते थे, तो प्रिंसली स्टेट अथॉरिटी को मानते थे किसकी, ये क्राउन की अथॉरिटी को मानते थे, ब्रिटिश क्राउन की, तो मोनार्क से डायरेक्ट रिलेशन रखते थे। तो प्रिंसली स्टेट के लिए एक सेरेमोनियल पोस्ट थी, वो, वो थी वायसरॉय of india. तो वायसरॉय of india जो थी वो ज्यादातर प्रिंसली स्टेट के लिए यूज की जाती थी। governor general of india जो थी वो पूरे इंडिया के लिए सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन के लिए यूज करते थे। अठारह सौ अट्ठावन में फिर एक और चीज हो गई थी कि जो ये governor general of india को पूरी इंडिया की पावर देती थी एडमिनिस्टर करने की, लेकिन इसके ऊपर एक आदमी बैठा दिया था secretary of state. Secretary of state ये क्या होता था, यूके पार्लियामेंट का मेंबर होता था, ठीक है। तो फिर उसके बाद जब अठारह सौ अट्ठावन के बाद आप देखें कैसे एडमिनिस्ट्रेशन चल रहा है, सबसे ऊपर है सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, वो वहां बैठ के पूरे इंडिया को कंट्रोल कर रहा है, इंस्ट्रक्शन दे रहा है किसको, governor general of india को। governor general of india पूरे ये इंडिया को एडमिनिस्टर कर रहा है, उसके अंडर में या governor general of india या वायसरॉय अगर प्रिंसली स्टेट में होगा। फिर उसके बाद हर प्रोविंस में छोटे-छोटे जितने भी थे वहां पे गवर्नर हुआ करते थे, लेफ्टिनेंट गवर्नर हुआ करते थे, एडमिनिस्ट्रेटर हुआ करते थे। तो ये कुल मिला के अठारह सौ चौवन में अगर आप देखें तो टोटल सबसे पहले ये जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं ये सब बंगाल से ही चालू हुआ था। उस टाइम पे देखिए तीन ही मेन प्रोविंस थे जहां पे ब्रिटिश की प्रेजेंट थी अठारह सौ के आसपास। एक था बॉम्बे वेस्ट में, एक नीचे था मद्रास और एक इधर था ईस्ट में कलकत्ता या बंगाल आप बोल सकते हैं इसको उस टाइम पे बंगाल। तो बंगाल में ही मेजर ये इन्होंने कंसंट्रेट किया, तो इसीलिए गवर्नर जो पहले बंगाल में क्या हुआ था, पहले हुआ था governor of bengal, फिर हुआ governor general of Bengal regulating act 1773 से, फिर हो गया governor general of india अठारह सौ चौवन में। फिर ये यहाँ पे जो बंगाल का गवर्नर था उसको governor general ये बंगाल वाली पोस्ट से हटा, मतलब रिलीव कर दिया गया और वहां पे बंगाल में एक लेफ्टिनेंट गवर्नर अपॉइंट कर दिया गया। जैसे आज होता है कि देखिए governor general जो पोस्ट है उस टाइम की, आप आज की प्रेसिडेंट वाली पोस्ट से समझ सकते हैं कि एक governor general यानी कि एक प्रेसिडेंट है और कई सारे गवर्नर हैं यानी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर, एडमिनिस्ट्रेटर, जो ये सब है। तो ये है बेसिक कॉन्सेप्ट कि मतलब क्या क्या difference है इसमें, कैसे कैसे ये मूव हुआ, कैसे कैसे प्रमोट होता गया।
अब इसमें बड़ा कंफ्यूजन रहता था, इसीलिए मैंने काफी देर कई सारी चीजें पढ़ के मैंने ये बताया आपको कि अब याद रख लीजिएगा कि इसीलिए मैंने हायरार्की भी बता दिया आपको कि सबसे पहले क्या हुआ था। सबसे पहले 1690 में अगर आप देखें तो मुगल के क्या होते थे, सेंट्रल एजेंट हुआ करते थे ब्रिटिशर्स अपनी ट्रेडिंग पोस्ट बनाने के लिए, ठीक है। फिर आगे चल के क्या हो गए, जब ये रॉबर्ट क्लाइव ने सत्रह सौ सत्तावन में बंगाल जीता, गवर्नर ऑफ बंगाल, तो पहला गवर्नर बंगाल का कौन था, रॉबर्ट क्लाइव। उसके बाद फिर ये 1773 का regulating act आ गया, उसने इस गवर्नर को बना दिया general of Bengal, governor of Fort William Bengal या फिर governor general of Fort William Bengal. उसके भी हम बताएंगे कि आपको कि उसकी पावर क्या क्या रहती थी। फिर कैसे सत्रह सौ चौरासी में जब पिट्स इंडिया वाला एक्ट आया तो उसको और ज्यादा फॉरेन और डिफेंस वाली पावर दे दी गई। सत्रह सौ छियासी में और ज्यादा पावर दे दी गई उसको, जो उसकी काउंसिल होती थी उसके भी आगे जाने की। सत्रह सौ तिहत्तर में हो गया गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। फिर और ये पहला ऐसा कौन था governor general of Bengal, Warren Hasting. फिर 1833 में अगर आप देखें, 1833 में इसको गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया की पूरा सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन दे दिया गया। और ऐसा पहले कौन था, विलियम बेंटिंक, ठीक है। और उसके बाद अठारह सौ अट्ठावन में बना दिया गया viceroy and governor general of India. और ऐसा पहला कौन था, लॉर्ड कैनिंग। तो ये फैक्ट वाली चीजें याद रखिएगा। एक चीज और की अठारह सौ अट्ठावन से पहले तक इनको अपॉइंट कौन करता था, ईस्ट इंडिया कंपनी के जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर होते थे वो अपॉइंट करते थे। अठारह सौ अट्ठावन के एक्ट के बाद इनको अपॉइंट करने लगा direct British crown of state. Of state के और अठारह सौ अट्ठावन के बाद स्ट्रक्चर कैसे चलता था, सबसे ऊपर मतलब पूरे इंडिया को संभाल रहा है सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, वो बैठा है ब्रिटेन में, यूके पार्लियामेंट का मेंबर है वो। उसके नीचे गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया है प्लस वायसरॉय जहां जहां प्रिंसली स्टेट है। और उसके बाद जितने भी जो प्रोविंसेस हैं, जैसे अठारह सौ चौवन से ही वो बंगाल में कर दिया गया था कि गवर्नर बना दिया गया था, तो ऐसे ही हर जगह के ये एडमिनिस्ट्रेटर, लेफ्टिनेंट गवर्नर, गवर्नर, ये सब है। ये कॉन्सेप्ट वाली चीज है इसमें लिखा हुआ है। देखिए जो गवर्नर जनरल वो है तो हो था क्या, मतलब वो ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन करता था, यहाँ पे हेड था उसका। पहले उसके पास एग्जीक्यूटिव पावर होती थी, लेकिन फिर उसको और एक्ट आया तो उसमें लेजिस्लेटिव पावर भी देते गए। और फिर उसको जब ये 1919 वाला गवर्नमेंट का एक्ट आया था, फिर लेजिस्लेटिव पावर के लिए तो बाई कैमरलिज्म आ गया था, काउंसिल ऑफ स्टेट और जो लेजिस्लेटिव असेंबली हटा दी, बना दी गई थी। तो पहले उसको एग्जीक्यूटिव पावर थी, फिर उसको लेजिस्लेटिव पावर भी दी, फिर लेजिस्लेटिव पावर उससे हटा ली। 1833 तक पूरा ये सेंट्रलाइजेशन हुआ है, ये जब से यहाँ से चालू हुआ है, जब से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी। और फिर 1833 के बाद डिसेंट्रलाइज होना चालू हो गया। तो यही सब अब इसमें लिखा हुआ है, पूरा मैंने कॉन्सेप्ट आपको समझा दिया है कि देखिए ये ऑफिस अगर गवर्नर जनरल का पूछा जाएगा, उससे पहले क्या था, गवर्नर था वो, जनरल नहीं था।
governor general of Bengal वाला ऑफिस कब क्रिएट किया गया था? 1773 वाले regulating act से। इसमें एक और भी चीज थी कि इसमें जो 1773 वाला regulating act था, इसमें बॉम्बे और जो मद्रास का जो गवर्नर था उसको इसके सबऑर्डिनेट बना दिया गया था। मतलब टॉप पे रूल ये कर रहा था governor general of Bengal, या फिर इसको क्या बोलते थे, governor general of presidency of Fort William. इसके अंडर में थे मद्रास और बॉम्बे। हिस्ट्री ऑफ पोस्ट वो सब मैंने बता दिया कि पहले क्या होता था, 1690 में ये ट्रेडिंग पोस्ट करने के लिए, बनाने के लिए इनको राइट दिए गए थे नवाब जो थे बंगाल के, तो उसी लिए फिर इन्होंने अपने एजेंट, देखिए चीफ एजेंट बनाते थे ये, फिर उसके बाद धीरे धीरे प्रेसिडेंट बनाने लगे, फिर चीफ एजेंट आए, फिर प्रेसिडेंट आए। रॉबर्ट क्लाइव ही ऐसा था जिसको कि ट्रू फाउंडर बोल सकते हैं British political dominion in India का। रॉबर्ट क्लाइव ने एक सिस्टम चालू किया था, फिर डुअल गवर्नमेंट, जो इसमें एडमिनिस्ट्रेटिव और दीवानी और जो निजामत राइट थे, जो फाइनेंशियल जो कलेक्ट करने वाला, निजामत मतलब सिविल और जो एडमिनिस्ट्रेशन वाले राइट थे वो इनके पास थे तो, लेकिन उसमें रियली ये लोग पावर, ये मतलब ये इनके पास पूरी पावर थी, लेकिन नॉमिनल एक हेड रखा था, पपेट गवर्नमेंट थी वहां पे, तो उसके नाम पे लोग चलाया करते थे। तो इसीलिए नाम उसका आता था कि कुछ एडमिनिस्ट्रेशन खराब हो जाए, कभी कुछ बाढ़, कुछ आपदा आ जाए, कुछ लोगों को जैसे शोषण होता था, तो वो सब पे नाम आता था राजा का, लेकिन लूटते असल में ये थे, डुअल गवर्नमेंट थी इसीलिए उस टाइम पे। उसको भी फिर वॉरेन हेस्टिंग ने खत्म कर दिया था, वो हम आगे भी देखेंगे, बता रहा हूँ आपको, ठीक है। तो ये पूरी हिस्ट्री है इसकी, पहले चीफ एजेंट, फिर प्रेसिडेंट, और फिर ये गवर्नर होना चालू हुए। देखिए गवर्नर सबसे पहला कौन था, सत्रह सौ अट्ठावन बना था रॉबर्ट क्लाइव था, यानी कि governor of Fort William Bengal. और फिर ये governor general आ गया था 1773 से, इसीलिए मैं दो तीन बार बता रहा हूँ, याद रख लीजिएगा। फिर 1833 से governor general हो गया था, ऐसा पहला कौन था, William Bentinck. Governor general of Bengal पहले कौन था, वारन हेस्टिंग। अठारह सौ चौवन से लेफ्ट, ये लेफ्टिनेंट गवर्नर बनने लगे थे। अब उसी की लिस्ट दी हुई है। फिर उसके बाद अभी और देखते हैं काउंसिल वाउंसिल के क्या थे। देखिए ये सब नाम दिए हुए हैं, देख लीजिएगा, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ये बंगाल की पूरी लिस्ट दी हुई है गवर्नर की। देखिए प्रेसिडेंट होते थे ये, रॉबर्ट क्लाइव से जस्ट पहले एक प्रेसिडेंट था रोजर, और फिर ये रॉबर्ट क्लाइव ने पूरा जीत लिया था जब बंगाल। ये रॉबर्ट क्लाइव ने 23 जून सत्रह सौ सत्तावन में जीत लिया था जब बैटल ऑफ प्लासी हुआ था। उसके बाद क्लाइव को बना दिया था गवर्नर। तो उसके बाद से फिर बंगाल में क्या गवर्नर हो गए थे अट्ठावन से चौहत्तर तक, फिर governor general of Bengal हो गया था, फिर governor general of india हो गया था, ठीक है। तो वो पूरी लिस्ट दी हुई है इसमें। ये लिस्ट तो अभी हम वैसे भी आगे देखेंगे।
अठारह में जो एक एक्ट आया था उसमें governor general of india, देखिए ये governor general of india था, इसमें बना दिया गया था लॉर्ड विलियम बेंटिंक को, लेकिन ये था मेनली बंगाल का। जो इसकी ड्यूटी थी गवर्नर ऑफ बंगाल की, उससे रिलीव कर दिया गया और बना दिया गया इसको लेफ्टिनेंट गवर्नर। अपॉइंट करने का राइट दे दिया गया इसको कि ये लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाएगा अठारह सौ चौवन से। तो ये सब इसमें पूरी लिस्ट दी हुई है। फिर उसके बाद मतलब जैसे स्टेट के गवर्नर होते हैं तो वैसे ही आज भी ये उस टाइम पे थे, लेफ्टिनेंट गवर्नर हुआ करते थे। इतनी इंपॉर्टेंट लिस्ट नहीं है। फिर 1911 में ब्रिटिश ने जब ईस्ट और वेस्ट बंगाल को रियूनाइट कर दिया था, तब एक सिंगल प्रोविंस बन गया था पूरा बंगाल, तो उसके बाद फिर गवर्नर की पोस्ट कर दी थी। ये वो ओवरऑल जैसे एक प्रोविंस का गवर्नर होता है स्टेट का, तो वही सब है वो। देखिए तो, तो ये वायसराय वाली पोस्ट थी, ये क्रिएट की गई थी अठारह सौ अट्ठावन से लेके उन्नीस सौ सैंतालीस तक। फिर आजादी मिलने के बाद वायसराय वाली पोस्ट खत्म कर दी गई। स्टेट के पास भी राइट था कि वो या तो इंडिया को ज्वाइन कर लें या पाकिस्तान को, लेकिन गवर्नर जनरल ऑफ जो इंडिया वाली पोस्ट थी वो बची रही जब तक ये, ये मतलब ये वो उस टाइम पे हुआ करते थे head of British administration India मिली थी हमको। और उसके बाद फिर इसको भी हटा दिया गया, एक रिप्रेजेंटेटिव रह गए थे सिर्फ ये इंडियन मोनार्क के और हेड ऑफ स्टेट यानी कि बाद में जो प्रेसिडेंट बन गए। तो बाकी यही सब लिखा हुआ है कि जनरल ऑफ बंगाल है, 1773 में किया गया और इसको बोलते थे governor general of presidency of fort William. ये दो तीन बार देख लिए क्योंकि बड़ा कंफ्यूजन होता है इसमें, बाद में आप भूल सकते हैं तो याद रखिएगा, इसीलिए मैंने शुरू में समराइज कर दिया था पूरा, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा इसमें। और फिर ये अब पावर उसके पास उस टाइम ये होती थी कि जो फोर्ट विलियम की पूरी पावर होती थी, जब सबसे पहले ये ऑफिस क्रिएट किया गया था 1773 में, पूरा ये फोर्ट विलियम जो बंगाल वाला एरिया था वो था, से फिर उसकी पावर बढ़ाई गई और ये कंप्लीट अथॉरिटी उसको इंडिया की दी गई 1833 में, जब governor general of india बनाया गया। तो 1858 में फिर जब इसको गवर्नर ये जो जनरल ऑफ इंडिया वाली जो पोस्ट थी इसको एक तरह से इसको अंडर ला दिया गया सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने पूरा ले लिया था अपने हाथ में पूरा शासन। मैं बता चुका हूँ। तो उस टाइम पे गवर्नर जो जनरल हुआ करते थे ऑफ इंडिया, वो प्रोविंसेस जितने भी बड़े बड़े थे उनको एडमिनिस्ट्रेट करते थे, पंजाब, बंगाल, बॉम्बे, मद्रास, यूनाइटेड प्रोविंस। और जो क्या हुआ है कि जो ज्यादातर इंडिया था वो प्रिंसली स्टेट से रूल करता था, तो उनकी रिलेशनशिप डायरेक्टली मोनार्क से थी, इसीलिए वहां के लिए एक सेरेमोनियल वायसरॉय। तो वायसरॉय जो होगा उसका संदर्भ आता है हमेशा प्रिंसली स्टेट में, इंडिया का आता है ओवरऑल प्रोविंस में, जो बड़े बड़े प्रोविंस है, ठीक है।
टाइटल ये बना, ये हटा दिया गया था, मैंने बताया आपको वायसरॉय वाला इंडिपेंडेंस के बाद। ये सिर्फ ये उसके बाद जॉर्ज जो सिक्स उस टाइम पे किंग थे इंग्लैंड के, उनके रिप्रेजेंटेटिव बन के रह गए थे। देखिए अब ये अपॉइंटमेंट कैसे होता था, ये मैंने बताया था अभी आपको। अठारह सौ अट्ठावन तक जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर होते थे वही अपॉइंट करते थे कि governor general कौन होगा, उन वही सिलेक्ट करते थे। लेकिन फिर जब ये सेक्रेटरी ऑफ स्टेट वाला कॉन्सेप्ट आ गया अठारह सौ अट्ठावन में, तब का जो राइट था वो ले लिया था ब्रिटिश जो मोनार्क ने, ब्रिटिश मोनार्क करते थे ये। ये लिखा हुआ है कि governor general, देखिए ये एक तरह से प्लेजर पे रहते थे, जैसे आज भी आप देख लीजिए कि जो ये जितने भी गवर्नर होते हैं वो बोला जाता है प्रेसिडेंट के प्लेजर पे, तो उसी हिसाब से ये कॉन्सेप्ट था। ये हटा दिया जाता था, पाँच साल के लिए वैसे रखे जाते थे, पहले हटा दिया जाता था तो एक प्रोविजनल governor general बना देते थे। आपको पूरी बता चुका हूँ, ये मैं बस डिटेल में एक बार और डिस्कस कर रहा हूँ कि कुछ इसमें छूट ना गया हो। और ये हुआ क्यों था, ये इसलिए हुआ था क्योंकि सत्रह सौ तिहत्तर में उस टाइम पे कंपनी काफी अमीर थी, ईस्ट इंडिया कंपनी, लेकिन उसके जो लोग थे वो काफी अमीर हो गए थे, लेकिन इन्होंने फिर भी बैंक्रप्सी के लिए फाइल किया था ब्रिटिश में। तो ये पता चला कि बहुत करप्शन हो रहा है, तो इसीलिए ब्रिटिश गवर्नमेंट ने पार्शियल कंट्रोल लेना चालू किया और इसीलिए पास किया था regulating act of 1773, जिसमें कि governor general और एक सुप्रीम काउंसिल ऑफ बंगाल बनाया गया था, रूल करता प्रेसिडेंसी ऑफ fort William को, ठीक है। और उसके बाद फिर ये सब मैंने अभी बताया अभी आपको। तो ये 1833 में ये थोड़ा सा और ज्यादा कंट्रोल आ गया था। तो जो governor general को अभी तक जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर पहले कर रहे थे अपॉइंट, तो अभी भी वो करते, लेकिन अब उसके बाद फिर ये ब्रिटिश के अप्रूवल पे ही करते, ठीक है। और ये अभी देखिए जितने भी दो, ये जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1858 आया था, ये तो governor general ये को अपॉइंट करता था, लेकिन जो लेफ्टिनेंट गवर्नर थे और ये सब थे, इनको अपॉइंट कौन करता था, governor general of india या फिर वायसरॉय। तो ये आप याद रखिएगा, ठीक है। कि lord mount baiten जब इंडिपेंडेंस हो गई थी तब भी governor general बचे थे, लेकिन दोनों नेशन ने अपने अपने अलग भी governor general बना सकते थे, जैसे सी rajagopalachari भी बने थे एक इंडियन गवर्नमेंट governor general. कॉन्सेप्ट है। उस टाइम पे फंक्शन क्या क्या हुआ था, फंक्शन क्या क्या होते थे इनके, तो देखिए मैंने शुरू में बताया था अभी आपको कि वो सिर्फ बंगाल पे उनका हक होता था पूरा एडमिनिस्ट्रेशन करने का, पूरा बंगाल पे करते थे फोर्ट विलियम वाला। आया तब उनको जो फॉरेन और डिफेंस वाली पावर भी दे दी गई, और उसके अलावा ये जो बाकी दो थे जैसे कि ये बॉम्बे वाला और मद्रास, इन लोगों के पास कोई ऐसी पावर नहीं थी कि ये वॉर या फिर कुछ फॉरेन वाले डिसीजन ले सकें। सत्रह सौ चौरासी में इसको और ज्यादा बढ़ा दिया गया।
एकदम क्लियर कर दिया गया कि कोई भी जो भी गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल है, जो फोर्ट विलियम का गवर्नर है, डिसीजन या तो फॉरेन या फिर डिफेंस वाले उसकी मर्जी के बिना कोई नहीं ले सकता है। और उसके बाद फिर और ज्यादा सेंट्रलाइज करते गए इसको, को पूरा कंट्रोलर बना दिया था फॉरेन पॉलिसी जो इंडिया में थी, ठीक है। तो ये सब चीजें लिखी हुई हैं इसमें। 1833 वाला जो एक्ट आया था, बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया भी बना दिया था। उसके अलावा इसने गवर्नर जनरल और उसकी जो काउंसिल हुआ करती थी, देखिए गवर्नर जनरल को असिस्ट करने के लिए चार लोग की बताता हूँ, उसमें उनको लेजिस्लेटिव पावर भी दे दी थी। वही सेम ही लिखा हुआ है, ये सब मैं बता चुका हूँ कि इनको वायसरॉय करता था, वायसरॉय प्रिंसली स्टेट को करता था जनरली। एक चैम्बर ऑफ प्रिंस भी होता था, वो एक इंस्टीट्यूशन बनाया गया था 1920 में कि प्रिंसली स्टेट का अगर कोई ग्रीवेंस है या फिर कुछ उनका ये कोई प्रॉब्लम है तो वहां पे आके वो कर सकते हैं। हुआ है कि सी rajagopalachari सिर्फ एक इकलौते इंडियन गवर्नर जनरल हुए हैं इंडिपेंडेंस के बाद। और फिर ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, मतलब गवर्नर जनरल को उस टाइम पे आज का प्रेसिडेंट मान सकते हैं। और जो जितने भी अलग-अलग जो प्रोविंसेस के या फिर उस जगह के ये किसी भी प्रिंसली स्टेट के थे वो आज के गवर्नर हो सकते हैं। अब देखिए काउंसिल में क्या होता था कि गवर्नर जनरल को एडवाइस करती थी एक काउंसिल, जब ये बनाया गया था ये 1773 के एक्ट के बाद 1774 में, तो एक गवर्नर जनरल होता था और प्लस उसकी चार लोगों की काउंसिल होती थी। ये इनके पास ज्यादातर एग्जीक्यूटिव, इसके एग्जीक्यूटिव ही फंक्शन होते थे उनके, और इस पूरे को बोलते थे गवर्नर जनरल इन काउंसिल। ज्यादातर जो डिसीजन होते थे, होते थे, लेकिन गवर्नर जनरल को एक एडिशनल बोर्ड भी मिलता था कि अगर कोई टाई हो जाए तो जो गवर्नर, मतलब उस टाइम पे जो डिसीजन होता था काउंसिल का, अगर ये टाई के बाद भी अगर उनके खिलाफ जाता तो वो गवर्नर जनरल पे बाइंडिंग होता था। 1784 में इस काउंसिल को चार में से मेंबर हटा दिया गया, लेकिन गवर्नर के पास वो ऑर्डिनरी और कास्टिंग वाला वोट बचा रहा। 1786 में इस गवर्नर जनरल की पावर को और ज्यादा बढ़ा दिया गया और वो बाध्य नहीं था उसके लिए, पास पावर हो गई। 1833 में मैंने बताया था कि पहला ऐसा ये लॉ था जिसने कि डिस्टिंग्विश किया था कि गवर्नर जनरल की एग्जीक्यूटिव पावर और लेजिस्लेटिव पावर, मतलब पहली बार गवर्नर जनरल इन काउंसिल को लेजिस्लेटिव पावर भी दी गई थी, तो वो सब थी इसमें। और उसके बाद फिर ये तीन मेंबर बनाए गए थे, तीन मेंबर, देखिए चार मेंबर थे उस टाइम पे जो गवर्नर जनरल काउंसिल के, हर, हर ओकेजन पार्टिसिपेट कर सकते थे, लेकिन जो चौथा था वो लॉ मेंबर था, ठीक है। और उसके बाद फिर और ज्यादा ये जो 1858 वाला एक्ट आया, जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को तो हटा ही दिया था, ईस्ट इंडिया कंपनी को खत्म ही कर दिया गया था, पूरा सब ब्रिटिश राज के अंडर ही आ गया था। तब जाके फिर ये जो गवर्नर जनरल की काउंसिल थी तो उसमें एक जो लॉ मेंबर था वो ब्रिटिश राज अपॉइंट करता था, तीन करते थे सेक्रेटरी। उसके बाद फिर एक 1861 वाला एक और एक्ट आया, उसने और चेंज किए, सेक्रेटरी और दो मेंबर ब्रिटिश राज। जो पाँच मेंबर ये गवर्नर जनरल काउंसिल को अपॉइंट करने का हक था, वो सब दे दिया गया ब्रिटिश क्राउन को 1869 में, ठीक है। वायसरॉय को भी एक अलग से काउंसिल बना दी गई लेजिस्लेटिव फंक्शन के लिए। तो गवर्नर जनरल ये पूरा एग्जीक्यूटिव वाला देख रहा था, governor general plus council. Viceroy की छह से लेके बारह, फिर और दस से लेके बारह और ये दे दिया गया कि वायसरॉय भी अपनी काउंसिल बना सकते हैं, जिसको कि इंडियन काउंसिल बोला गया, वो लेजिस्लेटिव के लिए। और उसके बाद फिर ये ये जो भी ये पाँच इंडिविजुअल ये जैसे ये गवर्नर जनरल वाले जो होते थे सेक्रेटरी उनको करता था, फिर ये ये इन लोग का फंक्शन होता था सिर्फ एग्जीक्यूटिव, वायसरॉय का फंक्शन होता था लेजिस्लेशन, ठीक है। फिर उसके बाद 1919 में आपको पता है कि बाई कैमरलिज्म आ गया था, काउंसिल ऑफ स्टेट बना दिया गया था। काउंसिल ऑफ स्टेट मतलब आज का राज्यसभा, लेजिस्लेटिव ये असेंबली यानी कि आज की लोकसभा। तो फिर लेजिस्लेटिव जो फंक्शन थे वायसरॉय की काउंसिल के, वो इसने ले लिए थे, मतलब अभी तक जो लेजिस्लेशन हो रहा था वो वायसरॉय की काउंसिल कर रही थी। किसने ले लिए? काउंसिल ऑफ स्टेट और प्लस लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि लोकसभा ने। लेकिन फिर भी वायसरॉय के पास काफी सारी पावर थी, वो जैसे वीटो लगा सकता था, वो एक्सपेंडिचर ऑफ मनी को भी बिना लेजिस्लेटर की कंसेंट के पास कर सकता था, वो किसी बिल को ये डिक्लेयर कर सकता था कि ये इनवैलिड है। उसके पास और भी बहुत सारी पावर थी फॉरेन अफेयर्स और डिफेंस से रिलेटेड। जो प्रेसिडेंट होता था काउंसिल ऑफ स्टेट यानी कि राज्यसभा का, वो भी अपॉइंट करता था वायसरॉय। और जो प्रेसिडेंट होता था लेजिस्लेटिव असेंबली का उस टाइम पे यानी कि लोकसभा का, उसको करती तो थी लेजिस्लेटिव असेंबली, लेकिन उसके लिए वायसरॉय का अप्रूवल चाहिए होता। तो मतलब कुल मिला के वायसरॉय की तब भी सब इसमें थी, ये मतलब पूरी इसमें पावर वायसरॉय की थी। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट था पूरा governor general of India. Governor general पहले गवर्नर बोले, फिर गवर्नर, देखिए पहला गवर्नर ऑफ बंगाल कौन हुआ? रॉबर्ट क्लाइव। बंगाल कौन हुआ? वो हुआ वॉरेन हेस्टिंग। उसके बाद गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कौन हुआ? वो हुआ लॉर्ड विलियम बेंटिक। फिर उसके बाद viceroy and governor general of India सबसे पहला कौन हुआ? अठारह सौ अट्ठावन के बाद वो हुआ लॉर्ड कैनिंग। तो ये इसी के साथ खत्म होता है। इसके बाद नेक्स्ट वाले टॉपिक में सबके जो वर्क थे और जितने भी इंपॉर्टेंट चीजें थी वो सब बता दूँगा, ठीक है। देखिए अभी किसी को अगर नहीं दिख पा रहा है तो ये थोड़ी देर बाद वीडियो एकदम क्लियर हो जाएगा, तब देख लीजिएगा, ठीक है। अमित पटेल क्या कह रहे हैं? Sir will you please make a video specially for MCQ of ये, अच्छा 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 अच्छा, नहीं मैं बना चुका हूँ वैसे एंशिएंट हिस्ट्री ऑफ इंडिया पे वीडियो मैंने बनाए थे पहले।
ग्रुप में क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ वाली एनसीईआरटी। देखिए मैं रीड करता हूँ, जब मैं पूरा टॉपिक खत्म कर लेता हूँ उसके बाद, तो आप बीच में मत कमेंट करते रहा करिए क्योंकि बाद में लोग सुनते हैं। अभी किसी को कुछ पूछना हो तो बताइए, नहीं तो फिर मैं ऑफ कर रहा हूँ इसको। उसके बाद मुझे वो दूसरा वाला भी बनाना है chapter. Please do like and share, ठीक है, कोई नहीं है अभी।